हालो मेरा नाम दॉक्र दीपर केरेकर है मैं साइकेट्रिस्ट, टेक्सोलाजिस, एनल्पी ट्रेनर, हिप्नो थेरेपिट और एक कोच हूँ मैं आपको बताने वाला हूँ आज टांग गेंडर है, टांग सेक्शुल इसके बार है होता क्या है कि काफी सारे पेरेंट्स मेरे तरफ अपने लड़की को लेके आते हैं लड़का रहता है, पुरू जैसा रहता है, दिकताब ऐसा ही है, मग यह बोलते कि उसको लड़की बनने का है कुकि उसके हाव हाव जो है वो लड़की जैसे रहता है इसका चलना बात करने का तरीका ह送ने उसके बना अन्यलन पर वह चाहता भी है कि मुझे लड़की बनाऊ गता तुछ सो अच्छा नी लगता लड़का बनके रहने में उसको अच्छा तुरहका लगता है क्योंति नहीं नहीं मेर्य और यह खुंक्झ यह है में परफिश के हों मगर काश लड़की होता तो अच्छा रहता है मदल सका Menti Mechanism जो है Subconscious Mind अंतरमन में उसका पका खिक्स हो जाता है उसका जो Brain Pattern , वो पका हो जाता है कि काश में लड़की होता तो अच्छा रहता और फिर कुछ भी समझाओ यह समझने को तयार हैता है, यह शादी करने को तयार नहीं होता है, बाकिन लोग पूसे रहते हैं कि शादी करना प्रोज अपना लड़की हैं और फिर उसके वजह से उसको tension, stress, depression, एंडराश, हताश, किन्ता, ऐसी बीमार्य भी होती है और वो गोलता है कि नहीं में आपरेशन करो और मेरेको लड़की बनो इसको जैब भी बलते हैं gender identity disorder और gender dysphoria लड़कियां भी कभी-कभी ऐसा होता है कि लड़कियां होती है मतलब होती लड़की मगर वो लड़के जैसा भीहर करती है मगर वो समाज में चल जाता है वहाई तुफ आशही एवो जैसा लड़की टुफ सब्राइब कि बरता हो करते बॉलती चालती है तो वह जल जाता है वैसा और वह तुब लड़के जैसा बोलेंगी जो ज़ए खेलते हैं वह ऐसा खेलेंगी लड़के जो सर्विस करते हैं वा इसे बधुर्स में जाएँगे वो वैसे एजुकेशन लेंगी, मगर वो समाज में चले उसमें को पॉबलम नहीं आता है। प्रॉबलम वहाँ जादा आता है कि जो लड़का रहता है और वो बोलता है में को लड़ी को होना है। तो यह सबकॉंचस मैं में पक्का रहता है। हमारे पास में लाते है लोग कि ने इसको hypnotize करवा। इसको NLP शिखा और NLP टेक्निक से उसका जो सबकॉंचस मैं अंतरमन में जो पक्का बैठा हुआ है वो निकालो। और कुछ-कुछ लड़के लोग उनको ऐसा है कि नहीं मैं लड़की रहता काश तो अच्छा रहता है। वो खुद हो क्या थे। तो इसमें दो प्राब्लम है। एक तो माँबाप में लाया हुए एक प्राब्लम है और वो लड़का तयार नहीं रहता कुछ करने के लिए। कुछ लोग बहरे पास में आते कि नहीं। मैं लड़का हूँ लड़की जैसा ब्लेव करना मेरे को अच्छा लगता है। मगर अभी मेरे को नहीं होना मेरे को कीग होने का है। मेरे विचार निकालो। और मेरे को शादी मेरे करने के अभी और मेरे तयान हूँ मगर विचार जो आते वो निकालो। तो उसका हिलाज्ट वह आसान है अंतरमन में जो बैठा हुआ है सबकॉंशस में में जो बैठा है एक ब्रेन पैटन त्यार है उसको री प्रोग्रामिंग के संभोन के मांधियन के या कॉंसिलिंग के मांधियन के और नहीं तो फिर ये खुद हो के दक्टरों के पास में जाकर आपरेशन कर लेते लड़की जैसा जो सेक्स ओर्वन से वह तैयर कर लेते लिए वह बदने का है तो फिर वह आपरेशन के लिए मतलब ठीक है और ऑपरेशन की के चेफ बन सकती है तो इसमें उसका इलाज करना अभी संभव है कि जब खुद उनके आते हैं और नहीं कभी उसको उसकी जिंदेगी दिने कोई प्राबलम नहीं है माम आपको भबड़ा प्रव्य हो जाता है, अब वह तयार नहीं है उसको लड़की जैसा रहना है तो आप क्या करेंगे तब भी जब सब घर के लोग लाते हैं हमारे पास में कि नहीं भी इसका कुछ की भी करवा हो तो हमारे तरफ से पूरी कोशिश करते हैं कि नहीं उसका जो जैंडर आइडेंडिटी डिसार्डर जो हो जो डिस्पूल लिया है वो हमको उपना को इसको जो जो कर सकते हैं और वेक्तिव तयार है तो बिल्कुल अच्छा बना संभव है तो थैंक्यों वेरिमाइच यह आपको इस वीडियो अच्छा लगा तो जलूर शेर करो लाइक करो सब्सक्राइब करो थैंक्स बाइबाइबाइब